Hello friends, welcome back to my channel. आज के इस एनालिसिस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं डॉक्टर रेड्डी शेयर के ऊपर। साथ ही साथ हम लोग बात करेंगे KARUR VYSYA BANK और DIXON TECHNOLOGIES SHARE के ऊपर। इन डिटेल में हम लोग बात करेंगे, सभी पॉइंट्स के ऊपर डिस्कशन करेंगे। तो आप लोग जो है वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखिएगा, जिससे कि आपको भी सभी पॉइंट्स बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो जाए। और अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आता है, एनालिसिस अच्छा लगता है, वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए। साथ ही साथ अगर आप लोग चैनल पर नए हैं या फिर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फिर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और नोटिफिकेशन पे क्लिक करके ऑल को भी सिलेक्ट कर लीजिए, जिससे कि आप लोगों को भी लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। तो चलिए अब हम लोग बात करते हैं स्टॉक के ऊपर। सबसे बात पहले बात करेंगे डॉक्टर रेड्डी लेबोरेटरी के ऊपर। स्टॉक में हम लोगों को एक बहुत ही ज़बरदस्त गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिला और उसके बाद स्टॉक में जो है हम लोगों को वापस से कंटिन्यूअसली डाउन ट्रेंड कंटिन्यू हुआ, बट अगेन जो है यहाँ पे स्लो एंड स्टेडी हम लोगों को रिकवरी देखने को मिला। Finally stock almost sideways trade किया और स्टॉक जो है पाँच परसेंट नीचे क्लोज हुआ। लास्ट वन मंथ में अगर देखेंगे तो स्टॉक में जो है अभी भी स्टॉक वन परसेंट के तेजी के साथ ट्रेड कर रहा है। ऑल्दो जो है यहाँ पे आज हम लोगों को एक ज़बरदस्त डिप देखने को मिला, फिर भी स्टॉक वन परसेंट ऊपर तेजी कर रहा है, बट लास्ट वन मंथ का ऑलमोस्ट सारा गेन जो है इस स्टॉक ने आज यहाँ पे लूज कर दिया। लास्ट वन ईयर की अगर हम लोग बात करेंगे, स्टॉक लास्ट वन ईयर में 23% के पॉजिटिव रिटर्न के साथ ट्रेड कर रहा है और प्रीवियस फाइव मंथ से अगर बात करेंगे तो स्टॉक जो है ऑलमोस्ट एक रेंज में ट्रेड कर रहा है। तो आखिर स्टॉक में आज हम लोगों को गिरावट क्यों देखने को मिला? तो यहाँ पे बेसिकली गिरावट इसलिए देखने को मिला क्योंकि तेलंगाना में जो प्लांट है डॉक्टर रेड्डी का, वहाँ पे यूएसएफडीए का जो है ऑब्जर्वेशन सामने आया है और बेसिकली जो ये ऑब्जर्वेशन आया है वो आपको आया है अनक्लीन टाइप इक्विपमेंट्स के लिए, साथ ही साथ जो है अटेंसिल्स के लिए, और कुछ एक्सप्लेनेशन जो है वो आपको यूएसएफडीए के द्वारा मांगा गया था, उसके ऊपर जो है आपको प्रॉपर जस्टिफिकेशन उनको नहीं मिला, तो इसी वजह से जो है ये आपको थ्री ऑब्जर्वेशन उन्होंने पोस्ट किया है। अब ये क्यों इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि अगर हम लोग देखेंगे तो थर्टी परसेंट रेवेन्यू जो डॉक्टर रेड्डी का जो है वो आपको इस प्लांट से आता है। तो एक मेजर कंट्रीब्यूशन, वन थर्ड कंट्रीब्यूशन जो है आपको तेलंगाना प्लांट से डॉक्टर रेड्डी का आता है और वहाँ पे अगर यूएस एफडीए का नॉर्म्स ऑब्जर्वेशन आता है तो डेफिनेटली जो है ये आपको एक निगेटिव बात होता है, निगेटिव बात है कंपनी के लिए और इसी वजह से उसका ज़बरदस्त रिएक्शन जो है हम लोगों को मार्केट में देखने को मिला। चलिए अब बात कर लेते हैं अगर इस स्टॉक में तो यहाँ पे एक गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिला, उसके बाद नीचे के लेवल से रिकवरी भी देखने को मिला। स्टॉक ने बनाया एक डोजी कैंडल। डेली बेसिस पे जो है यहाँ पे हम लोगों को एक डोजी कैंडल का फॉर्मेशन देखने को मिल रहा है। नीचे की साइड में अगर बात करेंगे तो five two five zero, five three double zero ये एक सपोर्ट की तरह काम करने वाला है इस स्टॉक के लिए। यहाँ पे स्टॉक ने एक अच्छा सपोर्ट बनाया है। ऊपर की साइड में स्टॉक के पास जो रेसिस्टेंस है वो आपको सिक्स थाउजेंड के लेवल पे और उससे पहले जो है वो फाइव एट फाइव जीरो के लेवल पे। तो क्लियरली अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे तो अगस्त मंथ से जो है, इनफैक्ट जुलाई मंथ से ही स्टॉक इस रेंज में ट्रेड कर रहा है, five two five zero down side में और ऊपर की साइड में सिक्स थाउजेंड इस रेंज में ट्रेड कर रहा है। और अभी भी यहाँ पे देखेंगे एक शानदार गैप डाउन जरूर हुआ, बट नीचे के लेवल से इमीडिएटली सपोर्ट है और यहाँ पे हम लोगों को एक बाइंग भी देखने को मिल रहा है। अब इस स्टॉक में क्या करना चाहिए, यहाँ पे थोड़ा सा आपको वेट करना है और अगर स्टॉक यहाँ पे सपोर्ट लेता है तो फिर जो है हम लोग यहाँ पे बाई कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे हम लोगों का एसएल काफ़ी छोटा होगा। फाइव टू फाइव जीरो के नीचे हम लोग अपने स्टॉप लॉस को प्लेस कर सकते हैं। ऊपर की साइड में जो है five eight five zero six thousand का लेवल टारगेट रहेगा और एक बार सिक्स थाउजेंड के लेवल के ऊपर निकल जाता है तो फिर हम लोगों को यहाँ पे वापस से five hundred to seven hundred point का एक अच्छा मोमेंटम अपसाइड में देखने को मिल सकता है। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर बात करेंगे। नेक्स्ट स्टॉक है KARUR VYSYA BANK। KARUR VYSYA BANK के शेयर में एक शानदार तेजी देखने को मिल रहा है। स्टॉक में स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई पे ट्रेड कर रहा है, एक रेंज में ट्रेड कर रहा था, इस 10 पॉइंट के रेंज में स्टॉक ट्रेड कर रहा था 150 टू 160 और अब जाके फाइनली स्टॉक ने यहाँ पे ब्रेकआउट दे दिया है। एक अच्छा तेजी, तेजी के बाद रिट्रेसमेंट, एक बेस बनाया और बेस बनाने के बाद अब वापस से स्टॉक ने यहाँ पे ब्रेकआउट दिया है। तो इस स्टॉक में एक अच्छा तेजी ऊपर की साइड में देखने को मिल सकता है। मंथली चार्ट पे अगर हम लोग बात करेंगे तो स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई पे ट्रेड कर रहा है। क्लियरली यहाँ पे जो है एक बहुत ही ज़बरदस्त गिरावट देखने को मिला था। उसके बाद स्टॉक ने एक रिवर्सल पैटर्न का फॉर्मेशन किया, यहाँ पे नेकलाइन ब्रेक हुआ और उसके बाद से स्टॉक यहाँ पे ऑलमोस्ट 100 पॉइंट का मोमेंटम कर चुका है। तो एक अच्छा तेजी इस स्टॉक में दिख रहा है। स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई पे ट्रेड कर रहा है। यहाँ पे शॉर्ट टर्म के लिए अगर हम लोग बात करेंगे तो KARUR VYSYA BANK को बाई कर सकते हैं। करंट मार्केट प्राइस पे आप बाई कर सकते हैं। नीचे की साइड में जो है 150 के नीचे डेली क्लोजिंग बेसिस पे आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए। इन केस अगर ऑलरेडी काफ़ी नीचे के लेवल से इस स्टॉक को आप लोग होल्ड कर रहे हैं तो कंटिन्यूसली जो है इस स्टॉक को होल्ड करके रख सकते हैं। अभी इस स्टॉक में और मोमेंटम देखने को मिल सकता है। स्टॉक 200 के लेवल की तरफ मोमेंटम कर सकता है। लास्ट स्टॉक की अगर हम लोग बात करेंगे तो लास्ट स्टॉक है DIXON TECHNOLOGIES। DIXON TECHNOLOGIES के शेयर में हम लोगों को क्या करना चाहिए, चलिए सबसे पहले हम लोग डेली चार्ट के ऊपर बात करते हैं। डेली चार्ट के ऊपर अगर देखेंगे तो यहाँ पे जो है हम लोगों को एक ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट देखने को मिला। ये ट्रेंड लाइन से काफ़ी अच्छे तरीके से स्टॉक रेसिस्टेंस ले रहा था जून मंथ से ही, और स्टॉक ने इस लेवल को ब्रेकआउट दिया। ब्रेकआउट देने के बाद रीटेस्ट किया और रीटेस्ट करने के बाद अब वापस से स्टॉक ने यहाँ पे एक अच्छा ब्रेकआउट दिया है। तो इस स्टॉक में ऊपर की साइड में एक बहुत ही शानदार तेजी हम लोगों को देखने को मिल सकता है। स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई पे ट्रेड कर रहा है। अगर हम लोग स्टॉक के मंथली चार्ट के बेसिस पे बात करेंगे तो यहाँ पे 1000 के लेवल से 6000 तक एक अच्छा तेजी, वापस से यहाँ पे आपको एक जबरदस्त रिट्रेसमेंट। उसके बाद स्टॉक ने यहाँ पे मल्टीपल इनसाइड कैंडल का फॉर्मेशन किया और उसके बाद स्टॉक में वापस से हम लोगों को तेजी देखने को मिला और अब यहाँ पे देखेंगे तो स्टॉक में लगातार हम लोगों को अपसाइड मोमेंटम देखने को मिल रहा है। तो इस स्टॉक को हम लोग करंट मार्केट प्राइस पे बाई कर सकते हैं। यहाँ पे हम लोग अपने एसएल को प्लेस करेंगे 5900 के नीचे डेली क्लोजिंग बेसिस पे। ऊपर की साइड में हम लोगों को 7000 और उसके ऊपर 7500 का एक अच्छा टारगेट देखने को मिल सकता है। तो आई होप आप लोगों को सभी पॉइंट जो है बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो, एनालिसिस अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।